ढाबा से भी बढ़िया और टेस्टी mix veg आज हम घर पे बनाकर तैयार करेंगे, वो भी बहुत आसान तरीके से। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दिलरुबा और आप सभी का स्वागत है Dilrubakitchenhindi में। तो आज हमारे किचन में बनने वाली है mix veg, जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी है। इसे आप डेली की सब्जी में शामिल कर सकते हैं, टिफ़िन या फिर लंच बॉक्स पे इसे दे सकते हैं। तो चलिए आज की ये टेस्टी रेसिपी शुरू करते हैं बनाना। ढाबा और रेस्टोरेंट से भी बढ़िया mix veg बनाने के लिए मैंने यहाँ पे छः से सात तरह की अलग अलग सब्जियाँ ले लिया है। सब्जियों में मैंने Bean लिया है आधा कप, आधा कप मैंने फ्रेश मटर लिया है। मटर यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा, मतलब कि सब्जियाँ यहाँ पे अपने हिसाब से ले लीजिएगा। मैंने यहाँ पे आधा कप लिया है, ब्रोकली लिया है मैंने, गाजर को भी मैंने लंबाई में काटा है, ये भी मैंने आधा कप लिया है, पनीर लिया है। साथ में मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च, गोभी और आलू लिया। आलू को मैंने ना छोटे टुकड़ों में काट करके पानी में डाल दिया, जिससे ये आलू जो है वो काले नहीं पड़े। और हरी मिर्च और साथ में प्याज को मैंने बारीक काट करके ले लिया है। टमाटर को रफली चॉप किया है। आठ से दस लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है मैंने। तो यहाँ पे मैंने इतने सारे सब्जियाँ लिया, आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। जो भी सब्जियाँ आपके पास अवेलेबल हो उसका आप यूज़ करें, नहीं हो उसे आप स्किप कर दें और सभी सब्जियाँ जो है वो अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पे हम सबसे पहले ग्रेवी के लिए पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने रफली चॉप किया था टमाटर को। एक बड़े साइज़ के टमाटर था जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया था। इसे हम ब्लेंडिंग जार में डाल देंगे। साथ में आठ से दस लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा कटा हुआ, इसे हम पीस लेंगे बिना पानी डाले हुए। लेकिन अगर आपको पानी की ज़रूरत हो तो आप इसे पानी डाल करके पीस लें और एक पेस्ट बनाकर तैयार कर लें। इसे हम रख देते हैं साइड पे और अब ले लेंगे कढ़ाई और इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। यहाँ पे आप कोई भी ऑयल ऐड कर सकते हैं, जो ऑयल आप खाते होंगे या फिर जो आपको पसंद होगा। ऑयल यहाँ पे मैंने तीन से चार बड़ा चम्मच जितना डाल दिया है। उसके बाद ऑयल गर्म हो गया है तो यहाँ पे हम सारी सब्जियाँ ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने गोभी, Bean, गाजर, साथ में मटर, यहाँ पे मैंने सारी सब्जियों को आधा कप करके लिया है। और ये शिमला मिर्च ऐड कर देंगे, साथ में आलू ऐड कर देंगे। दो मीडियम साइज़ के आलू लिए थे मैंने और ये ब्रोकली भी ऐड कर देंगे। तो जो सब्जियाँ आपके पास हो वो आप डालें, नहीं हो आप उसे स्किप कर दें और अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सब्जियाँ ले सकते हो आप, कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो इसे हमें हल्का सा सौटे कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने ज़्यादा ऑयल भी नहीं डाला है, हल्का सा ऑयल में हम ऐसे सौटे कर लेंगे, जिससे सब्जियों का टेस्ट जो है वो बहुत ही अच्छा आएगा। उबली उबली सी हमारी mix veg जो है वो नहीं लगेगी। तो यहाँ पे हम इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो इसे कवर कर देते हैं सिर्फ दो मिनट के लिए, जिससे हमारी सब्जियाँ जो है ना वो बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं नमक नहीं डाल रही हूँ, आप चाहें तो थोड़ा सा डाल सकते हो। नमक डालने से क्या होगा ना कि सब्जियाँ जो है वो अपना पानी रिलीज़ करेगा। तो यहाँ पे हमें सब्जियों को ज़्यादा गलाना नहीं है, बस इसे हल्का सा सौटे करना है। तो यहाँ पे मैं नमक नहीं डाल रही हूँ और अच्छे से इन्हें हमें कुछ देर के लिए, लगभग चार से पाँच मिनट के लिए इसे हमें भून लेना है। यहाँ पे ढाबा या रेस्टोरेंट में mix veg बनती है ना, तो वहाँ पे सब्जियों को फ्राई करके बनाया जाता है। तो यहाँ पे मैं सब्जियों को फ्राई तो कर रही हूँ, लेकिन यहाँ पे बहुत ही कम तेल में इसे फ्राई कर रही हूँ, यानी कि हल्का सा मैं इसे सौटे कर रही हूँ।
तो यहाँ पे मैंने सिर्फ पाँच मिनट के लिए इसे सौटे कर लिया है और ये सब्जियाँ जो है वो अच्छे से भुन गई है। तो इसे अब हम निकाल लेते हैं। तो सभी सब्जियों को हम निकाल लेंगे एक बाउल में और इसे हम रख देंगे साइड पे। और सेम कढ़ाई में हम वापस से ऑयल ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसे मैंने निकाल लिया है, इसे रख देते हैं। और सेम कढ़ाई में हम लगभग एक बड़ा चम्मच जितना ऑयल ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने ऑयल थोड़ा कम क्वांटिटी में यूज़ किया है और इसमें हम ज़ीरा ऐड कर देंगे। ज़ीरा मैंने यहाँ पे एक चौथाई चम्मच लिया है, साथ में हींग ऐड कर देंगे। हींग और ज़ीरा को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट करके ले लिया है, साथ में दो हरी मिर्च लिया है मैंने। हरी मिर्च जो है वो अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लीजिएगा, जितना आपको तीखा पसंद होगा। मुझे ज़्यादा तीखा पसंद नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे दो हरी मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। और प्याज को हमें तब तक पकाना है जब तक कि प्याज सॉफ्ट नहीं हो जाए या हल्का सा ब्राउन सा कलर ना आ जाए प्याज में, तब तक इसे हमें पका लेना है। तो आप देख सकते हैं हल्का सा प्याज जो है वो सॉफ्ट हो गया है। तो इस स्टेज पे हम इसमें ऐड कर देंगे हल्दी। तो आधा चम्मच इसमें हल्दी ऐड कर लेंगे और आधा चम्मच इसमें हम लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर लेंगे। तो हल्दी और लाल मिर्च का पाउडर डालते वक्त गैस का फ्लेम जो है एकदम लो में कर दीजिएगा ताकि हमारी हल्दी और लाल मिर्च का पाउडर जो है वो जले नहीं, यानी कि मसाले जले नहीं। और इसे हल्का सा हमें फ्राई कर लेना है कुछ सेकंड्स के लिए, जिससे हमारी सब्ज़ी में कलर बहुत अच्छा आएगा। और ये टमाटर का प्यूरी जो हमने बनाया था इसे हम ऐड कर देंगे और थोड़ा सा पानी भी मैंने ऐड कर दिया है, लगभग आधा कप जितना, और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इस तरह से सब्ज़ी जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। आप एक बार इस तरह से ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी और बनाना बहुत आसान है। बहुत ही आसान तरीका मैं बता रही हूँ बनाने का mix veg, तो आप इसे बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे, साथ में धनिया पाउडर आधा चम्मच ऐड करेंगे और आधा चम्मच इसमें ज़ीरा पाउडर ऐड कर देंगे, भुना हुआ ज़ीरा का पाउडर। और यहाँ पे मिक्स मसाला ऐड कर लेंगे।
तो
सब्जी का यहाँ पे मिक्स मसाला ऐड कर रही हूँ मैं आधा चम्मच। यहाँ पे आप किचन किंग मसाला भी ऐड कर सकते हैं, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है हमारी mix veg में, तो आप इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने सभी चीज़ों को। उसके बाद इसे हम ढक कर के पकाएंगे। तो यहाँ पे हम मसालों को कवर कर देते हैं और बीच बीच में चेक करते रहेंगे और चेक करते हुए हम इसे तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे मसालों को। तो मसालों को भुनते हुए मुझे लगभग तीन से चार मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं ऑयल जो है वो मसालों से अलग होने लग गया है और मसाले एकदम दानेदार बनकर तैयार हो गया है। तो यहाँ पे अच्छे से हमें इस स्टेज पे मसालों को भून लेना है। तो कंटिन्यू इस तरह से चलाते हुए अच्छे से भुनेंगे। जितने अच्छे से हमारे मसाले भुनेंगे ना, उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा हमारे mix veg में। तो यहाँ पे अच्छे से कंटिन्यू चलाते हुए इसे हमें अच्छे से भून लेना है। तो आप देख सकते हैं मसाले से ऑयल जो है एकदम अलग होने लग गया है और ये दानेदार मसाला हमारा तैयार है।
इस स्टेज पे हम इसमें ये सोटे किए हुए सब्जियों को ऐड कर देंगे। सभी सब्जियाँ डाल दिया है मैंने, साथ में पनीर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैं पनीर को ऐसे ही ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो इसे फ्राई कर सकते हो। तो यहाँ पे लगभग 100 ग्राम जितना मैंने पनीर ऐड कर दिया है और साथ में धनिया पत्ती ऐड कर देंगे बारीक चॉप किया हुआ और अच्छे से मिक्स करेंगे। उससे पहले यहाँ पे गरम मसाला ऐड करेंगे आधा चम्मच और अच्छे से यहाँ पे सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। तो पनीर को मैंने यहाँ पे फ्राई नहीं किया है, आप फ्राई करके भी डाल सकते हैं। मैंने ऐसे ही डाला है, इससे ही बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और अच्छे से मिक्स कर देंगे और लो फ्लेम पे हम सब्जियों को अच्छे से कुक कर लेंगे, क्योंकि हमारी सब्जियाँ जो है वो ना अच्छे से पकी नहीं है। तो 10 से 12 मिनट के लिए हमें सब्जियों को लो फ्लेम पे ढक कर के पकाना है, बीच-बीच में चलाते रहना है। इससे हमारी सब्जियाँ जो है वो अच्छे से कुक हो जाएगी। तो अगर आपको यहाँ पे पानी की ज़रूरत महसूस हो तो आप यहाँ पे थोड़ा सा डाल सकते हैं, लगभग एक या दो चम्मच जितना, और इसे ढक कर के पकने दें। बीच-बीच में आप इसे चेक करते रहें, हल्का सा मिक्स करें, उसके बाद वापस से कवर कर दें। इसी तरह से हमें 10 से 12 मिनट के लिए हम सब्जी को कुक कर लेंगे लो फ्लेम पे। और ये आप देख सकते हैं सब्जी का कलर देखकर आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि यहाँ पे हमारी सब्जियाँ जो है वो अच्छे से कुक हो गई है, पक गई है हमारी सब्जियाँ। इसे मैंने 10 से 12 मिनट के लिए कुक कर लिया है ढक कर के और आप देख सकते हैं हमारी सब्जियाँ जो है वो तैयार है। बहुत ही कम तेल मसालों के साथ में ये mix veg बनकर तैयार होती है, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनती है। तो आप इसे बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको और आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगी। और इसे आप रोटी, पराठे, राइस, नान किसी के साथ में भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। डेली की सब्जी में आप इसे शामिल करें और इसे आप टिफ़िन लंच बॉक्स में भी बना करके दे सकते हैं। बनाना भी बहुत आसान है, कम तेल और मसालों के साथ में बनकर तैयार होती है। ढाबा रेस्टोरेंट से भी अच्छी mix veg. तो बनाकर ट्राई कीजिएगा और फिर अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। रेसिपी अगर आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करके और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे ऐसी और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye, take care.